बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको Imtiaz super market के राशन के तकरीबन सारे ही ग्रॉसरी के रेट बताने वाली हूँ। इस वीडियो के अंदर चावल, चीनी, दालें, हर चीज़ के रेट मैं आपको बताऊँगी इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, तो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली वीडियो।
चक्की का जो आटा था, एक किलो का जो पैकेट था तकरीबन एक सौ पाँच रुपये था, ठीक है, उसके रेट। और जो दस किलो का जो पैकेट था तकरीबन एक हज़ार पचास रुपये उसके प्राइस थे, ठीक है। अच्छा, ये जो सूफ़ी के साबुन मैं आपको दिखा रही हूँ, टू नाइन्टी नाइन का पैकेट था एक किलो वाला, और कोहिनूर के जो प्राइस थे तीन सौ उन्नीस रुपये। अच्छा, ये एक एक किलो के पैकेट थे तकरीबन सारे ही ये वाले। और इसके अलावा जो जेट साबुन था तकरीबन ये टू फोर्टी नाइन का था, ये भी एक किलो का पैकेट था ये वाला, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा यहाँ पे सर्फ के अंदर भी काफ़ी सारा डिस्काउंट था। यहाँ पे ब्राइट हो गया और बोनस वगैरह हो गया, एक्सप्रेस हो गया, काफ़ी सारे यहाँ पे सर्फ वगैरह भी थे, उन पे भी काफ़ी डिस्काउंट था। ब्राइट जो था टू थर्टी नाइन का था, पाँच सौ ग्राम वाला, और एक्सप्रेस था वन फोर्टी फाइव का, ठीक है। और जो बोनस था नाइन्टी फाइव रुपीज़ का था ये वाला, ठीक है, इस पर पचास रुपये की बचत थी, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो है मैंने मैक्स बार की भी जो है प्राइस मेंशन किए हैं, ये देखें ये वाले। अच्छा, ये डबल जो है डंडे में था, इसकी जो प्राइस थी एक सौ पंद्रह रुपये थी, ठीक है। ये डबल इसमें डंडा है, ठीक है, जो है डबल इसके साथ बचत थी तो ये एक सौ पंद्रह रुपये है। और जो लेमन मैक्स बार है येलो कलर का वाला पैकेट जो था वो एक सौ सोलह रुपये का था ये वाला, ठीक है। ये एक सौ सोलह रुपये का है, सिर्फ एक रुपये का फ़र्क था इन दोनों के अंदर। ये विम वाला है, ठीक है, विम जो है एक सौ सोलह रुपये का था। अच्छा, इसके अलावा जो है मैं आपके साथ लिक्विड वाली जो है वैरायटी भी जो है शेयर कर देती हूँ, ये वाली। अच्छा, इसके प्राइस जो थे वन एटी नाइन थे चार सौ ग्राम वाले के, ठीक हो गया। अच्छा, इसमें कलर और भी मिल जाएंगे, दूसरा ग्रीन कलर भी था इसमें, ठीक है, वन एटी नाइन, देखिए ये वाला, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो छोटा मैं आपको दिखा देती हूँ एक और, देखिए इस तरह से डिब्बी वाला। अच्छा, ये भी बड़ा था, तकरीबन इसकी प्राइस थी वन एटी फाइव, ठीक है। और जो छोटा था वो एक सौ पंद्रह रुपये का था। अच्छा, ये येलो वाला देखें एक सौ पंद्रह रुपये का ये वाला, ठीक है। और इसके अलावा जो बड़ा लिक्विड का पैकेट था तकरीबन जो जार था वो दो सौ पाँच का था ये वाला। अच्छा, ये इसकी प्राइस जो थी दो सौ पाँच रुपये थी, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा मैं आपके साथ जो है साबुन शेयर कर देती हूँ। अच्छा, साबुन भी की भी काफ़ी सारी मैंने वैरायटी शेयर की है और कोशिश की है कि जो सस्ती से सस्ती साबुन हो वो भी दिखा सकूँ। अच्छा, लक्स के जो प्राइस थे वो मैं आपको बता देती हूँ, दो सौ निन्यानवे रहे हैं, टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ इसके प्राइस थे। और जो सेफ गार्ड थे इसके जो प्राइस थे दो सौ टू सिक्सटी फाइव थे, ठीक है। और लाइफ बॉय के जो हैं दो सौ पच्चीस रुपये, इसके दो सौ पच्चीस रुपये थे, ठीक है। अच्छा, सिंगल जो है साबुन है तकरीबन वो भी आप ले सकते हैं, वो सेवेंटी फाइव सिक्सटी फाइव इस तरह से आपको पड़ेगी पर एक साबुन।
ये देखें, इस तरह से सिंगल भी आप ले सकते हैं और जो है पैकेट भी ले सकते हैं, ये वाली, ठीक है। इस तरह से सिंगल भी आप ले सकते हैं। तो ये सिक्सटी फाइव जो है और सिक्सटी इसी तरह से इसके प्राइस होंगे तकरीबन। अच्छा, इसके अलावा जो है इस, इस मैंने थोड़ी और भी जो है सस्ती साबुन शेयर की है आपके साथ। ये देखें, ये वाली तिब्बत वाली। अच्छा, तिब्बत की यहाँ पे सबसे कम प्राइस थी सिक्सटी फाइव थी। देखें, बड़ी वाली तिब्बत की जो साबुन थी वो बड़ी की जो है सिक्सटी फाइव थी और ये जो छोटी साबुन थी, ठीक है, ये अट्ठाईस रुपये की थी, ट्वेंटी एट रुपये का एक पैकेट था ये वाला साबुन का। ये देखें, अच्छा इसमें कलर काफ़ी सारे, इसमें स्ट्रॉबेरी फ्लेवर भी था, ऑरेंज भी था, और भी आपको मिल जाएंगे। ये देखें, ठीक है, ये अट्ठाईस रुपये का था छोटा वाला पैकेट साबुन का। हनी के जो बड़ा वाला जार था इस वाले के दो हज़ार छः सौ निन्यानवे रुपये प्राइस थे बड़े वाले जार के, ठीक है। अच्छा, इसमें तीन साइजेस थे, सबसे बड़ा था, फिर मीडियम था, फिर स्मॉल था, ठीक है, लार्ज स्मॉल मीडियम। सबसे मैंने जो है लार्ज के साइज़ बताए हैं। अब मीडियम के मैं आपको प्राइस बता देती हूँ, three hundred twenty nine rupees इसके प्राइस थे, ठीक है। और ये देखें, सबसे छोटा वाला है ये दो सौ नौ रुपये का है, ठीक है। अच्छा, नीडो का नीडो का जो दूध था 900 ग्राम वाला जो पाउच था, इसके जो प्राइस थे एक हज़ार दो सौ निन्यानवे नाइन्टी फोर रुपीज़ इसके प्राइस थे, ठीक है। One thousand two hundred ninety four rupees Nido के पाउच के प्राइस थे 900 ग्राम वाले के। और फैमिली मिक्सचर हो गया, दानेदार हो गया, ठीक है, इनके जो प्राइस थे 200 ग्राम वाले के वन फोर्टी फाइव थे और जो बड़ा वाला था दो सौ अस्सी रुपये का था। और ये जो जार है ये सिक्स सेवेंटी नाइन रुपीज़ इसकी जार के प्राइस थे। और इसी तरह नेस्कैफ़े में भी जो है कॉफ़ी में भी काफ़ी सारा डिस्काउंट था, ठीक है। अच्छा, साशे के जो प्राइस है मैं आपको बता देती हूँ, थर्टी नाइन और जो है सिक्सटी नाइन रुपीज़ इसी तरह इनके प्राइस थे, ठीक है। अच्छा, ये जो वाला पतला वाला जो आपको साशे दिखाऊंगी, देखें ये वाला, इसके जो प्राइस थे थर्टी नाइन रुपीज़ थे, ठीक है। अच्छा, इसमें दूसरा और भी फ्लेवर था, एक और भी, ठीक है, ये भी मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए ये वाला, ठीक है, इसमें भी जो है ये भी थर्टी नाइन रुपीज़ का था, ठीक है। अच्छा, इनमें जो है साशे में काफ़ी डिस्काउंट था और जो जार के प्राइस थी वो जो है इंडोम इंडोकॉम के नाम से था, ये फोर एटी नाइन रुपीज़ का जार था ये वाला कॉफ़ी का, ठीक है। और ये देखिए ये वाले दूसरे क्लास कम के नाम से था, ये क्लासॉम के नाम से जो है कॉफ़ी का साशे था, क्लास सैनो के नाम से। अब पास्ता के मैं प्राइसेस बता देती हूँ आपको। क्रेस्पो कंपनी के जो पास्ता था इसके one twenty five rupees price थे, ठीक है। वो ये वन थर्टी फाइव रुपीज़ का था ये वाला पैकेट स्पैगेटी का, और ये वन फोर्टी एट का था। और ये देखें ये एल्बो वाली मैं आपको दिखा रही हूँ, ये वन फोर्टी एट रुपीज़ की थी। और ये देखें मीठी सवैयाँ जो बनाते हैं जो ये वाली, ठीक है, ये कॉलसन की थी, ये पास्ता ये वाली, और ये सेवेंटी नाइन रुपीज़ की थी, ठीक है। ये वन फोर्टी एट मैंने आपको पहले बताया ये वाला, ठीक है। इसके अलावा जो है हर्ब्स के पोर्शन में आ गए थे हम लोग। ये देखें गार्लिक पाउडर था, जिंजर पाउडर थी, यहाँ पे चिली पाउडर था, रायता पाउडर, तकरीबन काफ़ी सारी यहाँ पे वैरायटी थी, ठीक है। यहाँ पे जो गार्लिक पेस्ट था तकरीबन जो गार्लिक पाउडर था दो सौ दो रुपये का था। इसी तरह जिंजर पाउडर भी दो सौ दो रुपये का था। ज़ीरा रायता था, उसकी जो प्राइस थे वन फोर्टी नाइन रुपीज़ थी, ठीक है। ज़ीरा रायते की प्राइस जो है वन फोर्टी नाइन रुपीज़ थी। हॉट चिकन जो है पाउडर था उसकी प्राइस दो सौ नौ रुपये थी इसकी, ठीक है।
ऑरिगेनो जो प्राइस थी ऑरिगेनो की वन फिफ्टी नाइन रुपीज़ थी। अच्छा ये भी फलक का था, ठीक है। और जो टिक्का मसाला था नाइन्टी फाइव रुपीज़ का था इसमें। अच्छा ये जो नाइन्टी फाइव रुपीज़ का इसमें मैक्रोनी में जो है इसमें फ्लेवर था टिक्का मसाले का नाइन्टी फाइव रुपीज़ का था ये वाला, ठीक है। अच्छा इसमें काफ़ी सारी और भी वैरायटी थी, इसमें शेप्स वगैरह भी चेंज हो मिल जाएंगी, लेकिन प्राइस जो है इस वाले के जो टिक्का मैक्रोनी के थे इसके नाइन्टी फाइव रुपीज़ थे तकरीबन सारे ही पैकेट्स के। शेप आप कोई सी भी ले लें, तकरीबन एक पैकेट के नाइन्टी फाइव रुपीज़ थे।
और ये अहमद की जो है
जेली पाउडर था एप्पल का, ये अस्सी रुपये का था, ठीक है। एटी नाइन रुपीज़ से यहाँ पे जो है कम करके एटी रुपीज़ यहाँ पे सेल में लगाया था, ठीक है। ये जेली थी तकरीबन सारी ही, स्ट्रॉबेरी भी थी, इसमें काफ़ी सारे और भी फ्लेवर थे, ठीक है। अच्छा ये खीर मिक्स का जो पैकेट था वन जो है एटीन एटी सेवन रुपीज़ का था खीर मिक्स का। और इसमें खीर मिक्स में एक सौ सात रुपये भी थे, इसके एक सौ पाँच रुपये थे शान के, और इसके एक सौ पंद्रह रुपये प्राइस थे, ठीक है। और इसके नाइन्टी फाइव रुपीज़ प्राइस थे। अच्छा कैस्टर शुगर जो मैं आपको दिखा रही हूँ सेवेंटी टू रुपीज़ का था, और जो ब्राउन शुगर है ये वाली, ये एक सौ पाँच रुपये की थी। अच्छा काजू जो था पैकेट काजू खीर का वो एक सौ नौ रुपये का था, ठीक है। लजीजा खीर थी वो भी एक सौ नौ रुपये की थी, और काजू खीर वाला जो पैकेट था वो भी एक सौ नौ रुपये का था, ठीक है। अच्छा इसमें काफ़ी सारी और भी वैरायटी थी, एक सौ सात रुपये, एक सौ नौ रुपये, इसी तरह से इनके प्राइजेस थे। किसी के एक सौ नौ रुपये थे, किसी के एक सौ पाँच, इसी तरह से इनके प्राइस थे तकरीबन, ठीक है। ये एक सौ पाँच रुपये की थी वर्मिसलीज वाली सवैयाँ, ठीक है। अच्छा ये जो है तकरीबन नूडल्स हो गए बच्चों की, एक सौ उन्नीस रुपये का पैकेट था। इसमें काफ़ी सारे मतलब चार पैकेट या सिक्स पैकेट्स होते हैं, फोर पैकेट से एक सौ उन्नीस रुपये का, ठीक है। ये भी एक सौ उन्नीस रुपये का था। और ये वाले देख रहे हैं आप, ये फोर्टी एट रुपीज़ का था ये वाला पैकेट, ठीक है। और जब हम जो है वर्मिसलीज की उस, उसमें आ गए थे पोर्शन में, ये एक पैकेट जो था तकरीबन जो है थर्टी नाइन रुपीज़ का था, और ये वाला शान वाला फोर्टी टू रुपीज़ का था, ठीक है। अच्छा इसके फोर्टी टू रुपीज़ प्राइस हैं ये वाले, इसके भी। और जो बेगम सवियाँ थी थर्टी नाइन रुपीज़ की थी, ठीक है। अच्छा ये बेकिंग वाला पोर्शन भी था, और जो है ये सिर्फ मैंने जो है मेंशन नहीं किया, तकरीबन कोशिश की है मैं सिर्फ आपके साथ ग्रॉसरी वाली जो मेन जो है प्रोडक्ट हैं वो ही शेयर करूँ, ठीक है। अब मैं आ गई थी देखें सीरियल्स के इसमें पोर्शन में एक सौ नौ रुपये का था। देखें फौजी पर्ल जो था आ, आ, इसका पैकेट था एक सौ नौ रुपये का था, ठीक है। और ये देखें इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट थी यहाँ पे, इसमें जो है आपको फ्रोज़न जो है वेजिटेबल्स फ्रूट्स काफ़ी सारी यहाँ पे जो और भी वैरायटी मिल जाएगी। इनके प्राइसेस थोड़े डिफरेंट है, टू फाइव फिफ्टी फाइव था, टू नाइन्टी फाइव था, इसी तरह से थोड़े डिफरेंट प्राइस तकरीबन सबके ही। और ये देखिए पीनट का जो पैकेट था ये थ्री ट्वेंटी नाइन का था, ठीक है। ये एक किलो का पैकेट था तकरीबन, ये फ्राई कर, करनी पड़ती है आपको।
ठीक है, ये कच्ची मूँगफलियाँ थी। और ये जो आप खजूर का पैकेट देख रहे हैं थ्री नाइन्टी नाइन का था ये वाला, ठीक है। इसके अलावा जो ये वाला पैकेट था ये टू नाइन्टी नाइन का था। अच्छा, खजूरों में जो है इससे पहले जो बड़ी वाली दिखाई थी मैंने आपको, ब्राउन वाली जो है डार्क ब्राउन थी, वो three three third sorry three ninety nine का पैकेट था। और ये जो छोटा वाला था ये टू नाइन्टी नाइन का है। और अब हम आ जाते हैं दालों के पोर्शन के ऊपर। दालें भी यहाँ पे काफ़ी सारी वैरायटी थी तकरीबन, और उसमें भी डिस्काउंट काफ़ी था दालों में, चीनी में, घी में, तेल में। और कोशिश की मैंने आपके साथ तकरीबन सारी ही दालों के रेट शेयर की हैं इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो अब मैं आपको दालों के रेट बता देती हूँ सारी ही। अच्छा, ये जो दालें देख रहे हैं आप, तकरीबन मूंग की दाल थी यहाँ पे, ये देखें ये मूंग की दाल, ठीक है, ये one seventy seven rupees पर के जी थी, ठीक है। और जो मसूर थी एक सौ नब्बे रुपये किलो थी। और जो मिक्स दाल थी, ठीक है, one forty nine rupees के जी थी, ठीक हो गया। अच्छा, जो गंदम के जो प्राइस थे यहाँ पे वन फोर्टी नाइन थे पाँच सौ ग्राम के। और जो लोबिया थी वो एक सौ पचपन रुपीज़ थी उसके प्राइस थी, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे सफ़ेद लोबिया और काला लोबिया दोनों के प्राइस सेम ही थे, one fifty five rupees पर के जी थी, ठीक है। और माश की चने की जो दाल थी यहाँ पे तकरीबन एक सौ साठ रुपये किलो थी। और जो सफ़ेद चना था उसके प्राइस जो थे दो सौ दस रुपये थे, दो सौ तीस रुपये भी थे, इसी तरह डिफरेंट प्राइसेस थे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे दो तीन साइज़ थे चने के, छोटे भी थे बड़े भी थे, ठीक है। और ये देखें, देख रहे हैं आप ये लाल लोबिया, ये भी एक सौ पचपन रुपये मैंने आपको बताया है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो है मैं आपको चावल की जो है काफ़ी यहाँ पे सारी वैरायटी थी। अच्छा, चावल की काफ़ी यहाँ पे जो है सेला चावल भी थे, बासमती चावल भी थे, तो उनके एक एक किलो वाले पैकेट भी थे और पाँच किलो वाले भी पैकेट थे, दस किलो वाले भी पैकेट थे, तो तकरीबन डिफरेंट पैकेट थे यहाँ पे। चावल की जो है सेला के जो प्राइस थे वन के जी वाले के वो टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ थी, और जो बासमती चावल थे टू एटी फाइव रुपीज़ थी, ठीक है। और जो कायनात के जो चावल थे, कायनात के जो चावल थे तीन सौ पाँच रुपये का था पर के जी का पैकेट, ठीक है। अच्छा, तकरीबन यहाँ पे सेला की और जो है बासमती की, कायनात की तकरीबन डिफरेंट वैरायटी थी। और ये सुप्रीम जो चावल थे ये लॉन्ग ग्रेन राइस थे, तो काफ़ी लंबे हो जाते हैं चावल पकने के बाद, ठीक है, ब्लू वाले पैकेट वाले। और ये देखिए इसमें बड़े पैकेट भी थे, छोटे भी, जो अभी आप लेना चाहें तो इजीली ले सकते हैं। अच्छा, ये जो पाँच किलो का बाजरे का जो पैकेट था थ्री एटी नाइन रुपीज़ का था, पाँच के जी वाला बाजरा था इसमें, ठीक है। और ये देखें फलक की ब्राउन शुगर थी, देसी ब्राउन शुगर थी, तकरीबन इसके प्राइस थे टू सेवेंटी फाइव रुपीज़, ठीक है, इस जार के।
और देखें चीनी जो थी, चीनी के जो प्राइस थे फोर एटी फाइव रुपीज़ थी पाँच के जी वाली, ठीक है। और एक किलो का जो पैकेट था वो एटी नाइन रुपीज़ का था। और कॉर्नफ्लोर वगैरह इसके प्राइस थे तकरीबन डिफरेंट थे चीज़ें और भी मैंने आपको दिखाई हैं। देखें पाँच पाँच दस दस किलो के पैकेट थे यहाँ पे चावल के, चीनी के, तो काफ़ी सारी वैरायटी थी यहाँ पे। और देखें मैदा भी था, मैदा तकरीबन एटी नाइन रुपीज़ पर के जी था, ठीक है। अच्छा वो भी फलक का था। और ये वाली जो मैंने आपके साथ शेयर की कॉर्नफ्लोर, ठीक है, वन फोर्टी फाइव रुपीज़ का था कॉर्नफ्लोर। और मूंग की दाल के यहाँ पे दही बड़ों का मसाला भी था और इसके प्राइसेस भी डिफरेंट है, किसी के वन फोर्टी फाइव थे, one twenty nine, one thirty, इसी तरह से प्राइसेस थे, ठीक है। ये कॉर्नफ्लोर की जो मैंने आपको प्राइस बताए हैं वन फोर्टी फाइव रुपीज़। अच्छा इसके बाद जो है ऑयल, कुकिंग ऑयल के पोर्शन में आ जाते हैं। इसकी तो तकरीबन काफ़ी सारी मैंने आपके साथ जो है कीमत शेयर की है और कोशिश की है कि हर ऑयल की जो है कंपनी के प्रोडक्ट की जो है मैं आपके साथ जो है प्राइस शेयर करूँ, ठीक है। अच्छा जो डालडा की जो प्राइस थे पाँच सौ नौ रुपये का था, ठीक है। हबीब जो था फोर सेवेंटी फाइव रुपीज़ हबीब की प्राइस थी। सोया सुप्रीम के जो है पाँच सौ पाँच रुपये थे। ईवा का जो है पाँच सौ बीस रुपये का पैकेट था, ठीक है, ईवा का पैकेट। और अच्छा डालडा के जो प्राइस थे तकरीबन दो सौ टू ट्वेंटी नाइन थे। अच्छा डालडा में जो है थोड़ा सा एक था वेजिटेबल वाला और जो एक सनफ्लावर वाला, तकरीबन सबकी ही प्राइस थोड़ी डिफरेंट थी, ठीक है। हबीब की है four seventy five rupees price. और इसके अलावा ये देखें ये वाला मैं आपको दिखाती हूँ, ये ठीक है, ये कैनोलिव ऑयल था, ठीक है। इसकी जो प्राइस थी मैं आपको बता देती हूँ पाँच सौ उन्नीस रुपये इसके प्राइस थे, ठीक है। और सोया सुप्रीम जो था वो पाँच सौ पाँच का था, ठीक है। ईवा के मैंने आपको बताया पाँच सौ बीस रुपये थे प्राइस, ठीक है। अच्छा घी के जो प्राइस थे वो कम थे थोड़े से, और जो सबसे कम था गोल्डन सन था। गोल्डन सन के जो प्राइस थे फोर नाइन्टी टू रुपीज़, और जो तलों के प्राइस थे फोर एटी नाइन रुपीज़ तलों के प्राइस थे, ठीक है। अच्छा इसके अलावा इसमें पैकेट भी आप ले सकते हैं। देखिए ये वाला डालडा का जो पैकेट था ये वाला पाँच सौ उन्नीस रुपये का था, ठीक है। इससे पहले जो मैंने आपको घी दिखाया था सबसे पहले वो पाँच सौ नौ रुपये का था। अच्छा घी के जो प्राइस थे वो थोड़े कम थे। और गोल्डन सन देख रहे हैं आप, गोल्डन सन के जो प्राइस थे वो फोर नाइन्टी टू रुपीज़ हैं। अच्छा ये देखें ये वाला डालडा का जो पाउच था ये वेजिटेबल उसमें था फ्लेवर में, इसमें पाँच सौ पैंतीस रुपये का था ये वाला पैकेट। इसके अलावा नमक के जो प्राइसेस मैं आपको बता देती हूँ, पिंक सॉल्ट जो था सिक्सटी फाइव रुपीज़ का था और हब सॉल्ट था फिफ्टी थ्री रुपीज़ का था, ठीक है। ये हब सॉल्ट था हिमालय का फिफ्टी थ्री रुपीज़ का था। इसके अलावा जो सादा था नमक वो थर्टी टू रुपीज़ का था, ठीक है। अच्छा हब सॉल्ट के इसके फिफ्टी थ्री रुपीज़ ही हैं इसके। हब सॉल्ट की जितनी भी यहाँ पे जो सॉल्ट है तकरीबन उसके fifty rupees, fifty three rupees थे प्राइस। और ये देखें सादा वाला इसकी जो प्राइस थी तकरीबन थर्टी टू रुपीज़ ये वाला, ठीक है।
अच्छा इसके बाद जो है मैं आपको जो है सॉसेस के पोर्शन में लेकर आ गई हूँ। तकरीबन यहाँ पे भी काफ़ी डिस्काउंट था, दो सौ पंद्रह रुपये का हॉट सॉस था इसी तरह। और अचार के ऊपर भी जो है दो सौ पंद्रह रुपये ही सेल लगी हुई थी। पाउचेज़ भी थे दो सौ पंद्रह थे, किसी के एक सौ अस्सी रुपये इसी तरह प्राइस थे। ये वन एटी फाइव का था और जो जार था, ठीक है, वो दो सौ पंद्रह का था। हॉट सॉस का जो जार था वो भी दो सौ पंद्रह का था, ठीक है। नेशनल की बात कर रही हूँ, नेशनल की प्रोडक्ट। अब ये दूसरे अहमद की जो है प्रोडक्ट पे आ गए हैं। इस पर हॉट सॉस में वन फोर्टी नाइन था, वन थर्टी नाइन था, वो एक सौ तेरह था। इसी तरह से इनके प्राइस थे टू थर्टी फोर रुपीज़ इनके प्राइस थे, ठीक है। और डिपेंड डिप के मैं to thirty four rupees price बता रही हूँ आपको, ठीक है। इसके बाद जो है हम जेली वाली पोर्शन में आ जाते हैं। जैम एंड जेली के दो सौ छः रुपये का इसका ये देखें जार था, ठीक है, ये वाला। ये अहमद कंपनी की जो है उसकी प्राइस मैं आपको बता रही हूँ दो सौ छः रुपये, ठीक है। अच्छा, ग्राम जो है चार सौ पैंतीस ग्राम का ये पैकेट था। और इसके अलावा जो कलर्स जो होते हैं हेयर कलर, इसमें भी काफ़ी सारा डिस्काउंट है, ठीक है। पाँच सौ फिफ्टी नाइन का इसके जो है एक पैकेट था, सिक्स नाइन्टी नाइन से हटा कर यहाँ पे इन्होंने जो है डिस्काउंट में इस तरह से प्राइस डाल दी थी, ठीक है। अच्छा, इसमें जो है शैम्पू वगैरह पे भी काफ़ी डिस्काउंट था, ठीक है। यहाँ पे जो है सनसिल्क भी था, लक्स भी था और दूसरे और भी मतलब वैरायटी थी यहाँ पे, लोरियल भी था और हिमालय का शैम्पू भी था। और ये वाले देखें काफ़ी सारी यहाँ पे आपको वैरायटी एलिव वाली जो है ये प्रोडक्ट ये भी मिल रही है। सैमसोल था। अच्छा, सैमसोल की मैं आपको शैम्पू की प्राइस बता देती हूँ, वन ट्वेंटी फोर रुपीज़ इसकी प्राइस थी, ठीक है। और ये देखें दूसरी वाली जो थी ये टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ का था ये वाला, ठीक है, अलिव का। अच्छा, इसमें काफ़ी सारी जो है डिस्काउंट के साथ जो है कुछ जो अच्छा इसकी प्राइस भी जो है टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ ही है, ठीक है। अच्छा, पैंटीन के ऊपर भी डिस्काउंट था, फाइव ट्वेंटी फाइव रुपीज़ थे, फाइव थर्टी फाइव रुपीज़ में भी था। इससे छोटा वाला ये फाइव ट्वेंटी फाइव का है ये वाला, ठीक है, पैंटीन का।